नमस्कार मित्रों, मैं आपका दोस्त RAMTEERTH आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel economics and NCERT में। साथियों, आज की जो क्लास है हमारी, ये क्लास आपके पेपर फर्स्ट और अर्थशास्त्र यानी कि आपका पेपर सेकंड दोनों के लिए महत्वपूर्ण है। इसमें आज हमने सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्य यानी कि MDG, ठीक है, millennium development goal गोल ये शामिल किए हैं। इसका पार्ट फर्स्ट है ये, ठीक है। इसकी सेकंड क्लास में आपको सतत विकास लक्ष्य यानी कि SDG, sustainable development goal, ये आपको मिलेंगे। तो साथियों, जो भी साथी हमारी क्लास हमारे चैनल पर पहली बार हैं, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और लाइक करें। साथियों, हमने इस चैनल पर 21 क्लासेस की एक क्लासेस की एक कोर्स Crash कोर्स कराया है, ठीक है, Crash कोर्स कराया है जो आपके economics एग्जाम के लिए economics एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो इन क्लासों का आपको डिस्क्रिप्शन में पूरा Playlist मिल जाएगा, वहां जाकर आप इन क्लासों को देख सकते हैं। और हमने 500 क्वेश्चन की मैराथन कराई है economics की, वो क्वेश्चन भी आप देख सकते हैं। अगर आपने ये और ये कर लिए तो आप खुद देखेंगे कि एग्जाम में इन दो क्लासों को करने के बाद आपको बहुत बेनिफिट होगा, ठीक है साथियों। तो इसी के साथ करते हैं हम आज की क्लास की शुरुआत। साथियों, millennium development goal, सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्य, ठीक है, ये क्या है? संयुक्त राष्ट्र सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्य, यानी इसका पूरा नाम है U N M D G, ठीक है। ये कुछ लक्ष्य बनाए गए थे सितंबर 2000 में, ठीक है, किसके द्वारा? संयुक्त राष्ट्र के द्वारा। और संयुक्त राष्ट्र के इस समय कितने, उस समय कितने सदस्य थे? एक सौ नवासी, ठीक है। इन सदस्यों ने आठ लक्ष्य निर्धारित किए थे। कितने लक्ष्य? आठ लक्ष्यों को निर्धारित किया था और 2000 से लेकर 2015 तक इन लक्ष्यों को हासिल करने के लिए ये एक सौ नवासी सदस्य जो थे सहमत हुए थे, ठीक है। तो देखते हैं वो कौन से आठ लक्ष्य थे जो MDG के अंतर्गत यूएन ने निर्धारित किए थे। साथियों, यहाँ से जो गोल मैं आपको बताऊंगा, MDG की गोल, ये डायरेक्टली क्वेश्चन में पूछे जाते हैं, ठीक है। गोल से ही क्वेश्चन पूछा जाता है कि आठवें गोल का क्या महत्व था, या दूसरे गोल का क्या महत्व था, या तीसरे गोल में जो है क्या निर्धारित था, चौथे में क्या लक्ष्य था। तो इस तरह से क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं। तो ये आठों आप याद कर लेंगे, ठीक है।
तो साथियों, सबसे पहले बात करेंगे हम अपने पहले गोल के बारे में, ठीक है। पहला गोल है ये, इसका सिंबल कुछ इस तरह से, ठीक है, सिंबल कुछ इस तरह से, इसे देख लें आप। और eradicate extreme poverty and hunger, यानी कि जो गरीबी और भुखमरी है ना, गरीबी, गरीबी और भुखमरी, गरीबी और भुखमरी, जो हमारा पहला गोल था MDG का, MDG का जो पहला गोल था वो क्या था? गरीबी और भुखमरी को दूर करना, ठीक है। और ये किसी एक देश में नहीं था, जो यूएन के कितने सदस्य बताए मैंने, एक सौ नवासी। इन देशों के साथ एक बैठक हुई थी, उस बैठक में एक सौ नवासी सदस्य शामिल हुए थे यूएन के, ठीक है। उनकी देखरेख में ये बातें यहाँ पर जो है, ये लक्ष्य जो है बनाए गए थे, ठीक है। तो पहला गोल आपको याद होना चाहिए कि पहला गोल जो था वो क्या था, तो eradicate extreme poverty and hunger, जो अत्यधिक गरीबी है ना, अत्यधिक गरीबी और भुखमरी है, उसको दूर करना लक्ष्य था हमारा पहले गोल का, ठीक है। पहला गोल आपके समझ आगे होगा। अगले गोल की हम बात करेंगे जो कि हमारा दूसरा गोल है, ठीक है। अब यहाँ पर बड़ी कॉमन चीज आपको याद रखनी है कि जो MDG में शिक्षा की बात कही गई है, MDG में जो शिक्षा की बात कही गई है वो प्राइमरी एजुकेशन की बात कही गई है। किसकी? प्राइमरी एजुकेशन की। भाई जब हम कल बात करेंगे sdgs के बारे में, वहां पर हायर एजुकेशन की बात कही गई है। किसकी? हायर एजुकेशन की बात कही गई है। तो ये दो चीज हैं कि कंफ्यूजन आपको ये ऑप्शन जरूर मिल जाता है, ठीक है, या MDG में रख देगा ऑप्शन या sdgs में रख देगा। तो इन दोनों को ना आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि जो sdgs है वो जो है हायर एजुकेशन की बात करता है और जो MDG है ये प्राथमिक शिक्षा की बात करता है, ठीक है। यानी सभी के लिए प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध कराई जाए, वैश्विक प्राथमिक शिक्षा वैश्विक स्तर पर, यानी कि पूरे वर्ल्ड लेवल पर, जो यूएन के एक सौ नवासी सदस्य है ना यहाँ पर, ठीक है। तो क्या था? अचीव यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन, यानी वैश्विक प्राथमिक शिक्षा को प्राप्त करने के लिए दूसरा गोल बनाया गया था, ठीक है। इसके टाइम पीरियड मैंने आपको बता दिया है, दो हज़ार से दो हज़ार पंद्रह तक थे ये, ठीक है। फिर उसके बाद क्या हुआ था, हमारा sdgs लागू हो गई, उसके बारे में हम कल बात करेंगे, ठीक है। आगे हम बात करेंगे अपने तीसरे गोल के बारे में, ठीक है, तीसरे गोल के बारे में। इसमें क्या था, महिलाओं को सशक्त बनाना और लैंगिक समानता को बढ़ावा देना, यानी कि प्रमोट जेंडर इक्वालिटी, यानी कि जो लैंगिक समानता उसको बढ़ाना और एम्पावर वुमेन, महिलाओं को सशक्त बनाना। देखो अगर आप किसी देश को, जैसे कि हम अपने भारत के परिप्रेक्ष्य में बात करते हैं, भारत देश कैसा है हमारा, अभी अभी हमारा विकसित देश नहीं है, विकसित देश नहीं है। क्या है ये? विकासशील की राह पर चल रहा है अभी, ठीक है। तो अगर आप जिन भी जो देश मान लो विकसित देश हैं, जैसे कि अमेरिका, ठीक है, या ब्रिटेन, जितने भी जो विकसित देश हैं, वहाँ पर क्या है ना कि जो महिलाओं का सशक्तिकरण है, महिलाओं के जो हक है वो अधिक है, और महिलाओं की जो भागीदारी होती है ना, मतलब किसी भी काम में उनकी भागीदारी बहुत ज़्यादा होती है वहाँ पर। वहाँ पर लैंगिक समानता है। घर के यहाँ, घर के यहाँ पर क्या है कि ये लड़की जो है ऐसे रहती है, लड़की पढ़ नहीं सकती, लड़की ये नहीं कर सकती, ये मतलब इस तरह की अभी अपने यहाँ भ्रांतियाँ लोगों में पाई जाती हैं। तो तब तक ये भ्रांतियाँ रहेंगी जब तक हमारा देश विकसित नहीं बन सकता, ठीक है। अगर हमको अपने देश को विकसित बनाना है तो लैंगिक समानता को बढ़ावा देना होगा और महिलाओं के सशक्तिकरण पर जोर देना होगा। तो जो MDG आया था, MDG का तीसरा गोल यही था कि जो महिलाएँ हैं उनको उनका सशक्तिकरण हो और लैंगिक समानता हो। देखो आपने, मैंने पीछे भी पढ़ा है, एक बजट आया था, gender budget, gender gender budget की बात हुई थी। इसमें क्या था, इसमें महिलाओं को सशक्त बनाना था, ठीक है। ये कोई अलग से बजट नहीं था, इसमें क्या था, महिलाओं को सशक्त बनाना था, मतलब महिलाओं के पक्ष में कुछ चीजें ज्यादा दी गई थी, ठीक है। तो इसी को जेंडर बजट बोलते हैं, ठीक है। तो तीसरा गोल आपके समझ आ गया, ये गोल आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है, ठीक है। आगे हम बात करेंगे अपने चौथे गोल के बारे में, ठीक है। चौथे गोल के बारे में इसका था रिड्यूस चाइल्ड मोर्टेलिटी, यानी कि जो बाल मृत्यु दर होती है इसको कम करना, ठीक है। बाल मृत्यु दर को कम करना। अगर बाल मृत्यु दर अधिक होगी तो इसका मतलब क्या है कि उस देश की जो स्वास्थ्य सुविधाएँ हैं ना, स्वास्थ्य सुविधाएँ हैं बहुत लचर हैं। कैसी है? बहुत लचर है, यानी कि काफी हद तक वो निष्प्रभावी है या फिर स्वास्थ्य सुविधाएँ है ही नहीं, ठीक है। तो बाल मृत्यु दर को कम करना कौन से MDG का लक्ष्य था? चौथे MDG का, ठीक है। चौथे MDG का लक्ष्य था बाल मृत्यु दर को कम करना, ठीक है। आपके समझ आ गया। आगे हम बात करते हैं अपने पांचवे MDG गोल के बारे में। ये हमारा पांचवा MDG गोल है, ठीक है। और पांचवा MDG गोल था इम्प्रूव मैटरनल health, यानी कि जो मातृ स्वास्थ्य है उसको बढ़ावा देना, ठीक है। किस दौरान? प्रेगनेंसी के दौरान, ठीक है, प्रेगनेंसी के दौरान।
ठीक है, अब देखो जब मातृ स्वास्थ्य को बढ़ावा मिलेगा तो इससे पहले जो हमने पढ़ा था, क्या पढ़ा था? रिड्यूस चाइल्ड मोर्टेलिटी। जब मातृ स्वास्थ्य को बढ़ावा मिलेगा तो कहीं ना कहीं इसका इफेक्ट किस पर पड़ेगा? इसका इफेक्ट पड़ेगा बाल मृत्यु दर पर। क्योंकि आपने देखा होगा कि अपने इंडिया में क्या होता है कि जब बच्चा पैदा होता है तो वो बहुत कमज़ोर होता है। कैसा होता है? कमज़ोर होता है। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हर किसी का बच्चा कमज़ोर होता है। जो लोग गरीब तबके से आते हैं, जो लोग गरीब तबके से आते हैं उनके साथ ये घटनाएं होती हैं। ठीक है, तो क्या होता है, कभी-कभी बच्चे की जो है ना मृत्यु हो जाती है। ठीक है, अगर हम इस मृत्यु दर को कम करना चाहते हैं, बाल मृत्यु दर को, तो मातृ स्वास्थ्य को हमें बढ़ाना होगा। ठीक है, मातृ स्वास्थ्य को जब हम बढ़ाएंगे, इम्प्रूव, इम्प्रूव करेंगे मैटरनल health को, तो कहीं ना कहीं जो गरीब, जो बाल मृत्यु दर है उसमें भी कमी आएगी। ये आठों जो गोल हैं MDG के, जो MDG के आठों गोल हैं, ये कहीं ना कहीं एक दूसरे से रिलेटेड है। ठीक है, कहीं ना कहीं एक दूसरे से रिलेटेड हैं। जब आप इनको बहुत बहुत व्यापक स्तर पर पढ़ेंगे, इनका अध्ययन करेंगे, तब आपको ये चीज़ समझ आएगी। लेकिन हम यहाँ केवल एग्जाम के पर्पज से पढ़ रहे हैं, चूंकि इतना समय भी नहीं है और इन्हें हमें जो है आप पढ़ सकते हैं अगर आपका मन है तो, तो हम केवल यहाँ एग्जाम के पर्पज से पढ़ेंगे। एग्जाम में बस यही पूछा जाता है कि जैसे पूछ लिया पांचवें गोल का क्या लक्ष्य है, तो पांचवें गोल का लक्ष्य है भैया मातृ स्वास्थ्य को बढ़ावा देना। ठीक है, आगे हम बात करेंगे अपने छठे गोल के बारे में। ठीक है, छठे गोल में क्या था कि मलेरिया, एच आई वी एड्स और अन्य कुछ बीमारियां होती हैं, उनसे लड़ने के लिए क्या किया गया था, एक गोल बनाया गया था। ठीक है, तो जो MDG का छठा गोल है, MDG का छठा जो गोल है ये किसके लिए था? मलेरिया, एच आई वी एड्स और अन्य बीमारियों से लड़ने के लिए इसका लक्ष्य बनाया गया था। ठीक है, आगे हम बात करेंगे अपने सातवें गोल के बारे में। ठीक है, और ये गोल ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इंपॉर्टेंट हमारे लिए भी और एग्जाम के लिए भी। एग्जाम के लिए कैसे इंपॉर्टेंट है कि आजकल आपने देखा होगा कि जलवायु परिवर्तन यानी कि क्लाइमेट चेंज, क्लाइमेट चेंज की घटना बहुत तेजी से घट रही है। आपने देखा होगा कि आए दिन अखबारों में खबर आती है कि कहीं बहुत ज़्यादा बाढ़ हो रही है तो कहीं बहुत ज़्यादा सूखा हो रहा है, या फिर कहीं बहुत ज़्यादा मतलब जो है तूफान आ गया। तो ये सब किस किसकी वजह से हो रहा है? ये क्लाइमेट चेंज की वजह से हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ क्या करेंगे हम, पर्यावरणीय स्थिरता को बढ़ावा देना। कौन सा कौन सा गोल था ये MDG का? ये MDG का सातवां गोल था, पर्यावरणीय स्थिरता को बढ़ावा देना। ठीक है, इंजॉय इन्वायरमेंटल sustainability. ये भैया बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपका पर्यावरण ही गंदा है तो जितने भी मैंने आपको पीछे गोल बताए हैं ना, वो किसी काम के नहीं है, वो किसी काम नहीं आएंगे। एक बात बताइए, जब आपके आसपास गंदगी होगी तो आप क्या कर सकते हैं, कितनी भी स्वास्थ्य सुविधाएं दे लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। अगर गंदगी रहेगी तो इससे इससे जो पिछला वाला गोल है कौन सा, मलेरिया, एच आई वी एड्स और अन्य बीमारी, इससे लड़ सकते हैं आप? नहीं लड़ सकते। तो सबसे इम्पोर्टेंट हमारे लिए भी और एग्जाम के लिए भी ये वाला गोल बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप बहुत अच्छे से याद रखें, ठीक है। और कौन सा, शिक्षा वाला, ठीक है। ये दोनों गोल आप बहुत अच्छे से याद रखेंगे। और ये सब मैं तो बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि ये गोल ऐसा है कि अगर आपने इसको अचीव कर लिया तो और जो गोल हैं उनको अचीव करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो आगे हम बात करेंगे अपने आठवें गोल के बारे में, ठीक है। और आठवां गोल था कि विकास के लिए एक सार्वभौमिक साझेदारी विकसित करना, ठीक है, एक ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर डेवलपमेंट। अब क्या है कि जैसे आपने देखा होगा कि उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ से नब्बे से पहले हमारा देश क्या था, हमारा देश अंतर्राष्ट्रीय व्यापार नहीं करता था। फिर 1990 में कुछ ऐसी आर्थिक परिस्थितियां आई कि हमारी देश की अर्थव्यवस्था को क्या करना पड़ा, खोलना पड़ा विश्व के लिए, ठीक है। वरना क्या होता, हमारा देश जो है घाटे में चला जाता बहुत ज्यादा। तो क्या है कि अगर हमें अपने देश का विकास करना है तो क्या करना होगा, सार्वभौमिक साझेदारी विकसित करनी होगी। मतलब एक देश से दूसरे देश के लिए व्यापार करना होगा अच्छे से, तभी क्या कर सकते हैं, अपने देश का डेवलपमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये MDG के आठ गोल थे, इनको आप बहुत अच्छे से याद कर लें। मैंने बहुत ही सरल भाषा में आपको बताने की कोशिश की है। कल हम बात करेंगे कल की क्लास में sdgs के बारे में, जिसके कुल सत्रह गोल हैं, ठीक है। वो हम आपको कल पढ़ाएंगे। तो तब तक के लिए लेते हैं आपसे विदा। जय हिंद, जय भारत। कल मिलेंगे एक नई क्लास के साथ।